हेलो फ्रेंड, मेरा नाम उमैर है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel student of bakers. आज मैं आपको pineapple cheesecake के बारे में बताऊंगा और साथ ही इसी वीडियो में हम pineapple की प्यूरीज भी बनाएंगे। बहुत ही आसान है, वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। और साथ ही हम जो इसकी प्यूरीज बनाएंगे वो आप इस केक के अलावा किसी भी केक या पेस्ट्रीज़ पे यूज़ कर सकते हैं। उसे भी बनाना इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे बनाते हैं। टेस्ट में भी दोनों चीज़ें बहुत अच्छी होंगी। इसके लिए भी आपने 100 ग्राम Butter लेना है, उसको मेल्ट कर लें, ओवन में कर लें या किसी भी तरीके से उसे मेल्ट कर लें Butter को। 200 ग्राम आपने cookies लेने हैं। मैंने डाइजेस्टिव cookies लिए हैं। आप वनीला जो कोई भी घर पे cookies आप हैं वो ले सकते हैं, लेकिन डाइजेस्टिव cookies cheesecake के लिए बेस्ट होते हैं। उसको आप क्रैश कर लें, ग्राइंडर मशीन जो होती है उसमें कर लें या इस तरीके से कर लें जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। Cookies आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप उसकी cheesecake की जो नीचे बेस होती है वो कितनी मोटी रखना चाहते हैं। Butter को ऐड कर लेना उसमें और इसको हाथ के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लें। अगर आप cookies मशीन में ग्राइंड कर रहे हैं तो Butter साथ ही मिक्स कर दें उसके। इसको अच्छी तरह मिक्स करें और Butter अगर कम या ज़्यादा हो, cookies आपके कम या ज़्यादा हो तो उसको चेक करने का तरीका ये है कि इसका हाथ में पकड़ें, उसका इस तरह लड्डू बन जाए तो समझें वो तैयार है। बहुत ज़्यादा भी Butter यूज़ नहीं करना, टेस्ट में डिफरेंट आ जाता है। इसको एक पैन लें, ये मेरे पास एक पाउंड का पैन है इसका। इसको बेस में लगा लें। बेस में लगाने के बाद इसको आपने चिलर में रख लेना है, क्योंकि इसमें Butter होता है वो थोड़ा जम जाएगा। तो इसके ऊपर जब हम cheesecake डालेंगे तो ये मिक्स नहीं होगा क्रीम के साथ। हाथ के साथ या किसी भी चीज़ के साथ इसको अच्छी तरह नीचे दबा लें। हो गया ये। अभी Gelatin लेनी है 10 ग्राम, ये एक पाउंड के लिए। 450 ग्राम जो केक का वज़न होता है ये उसके लिए 10 ग्राम Gelatin मैंने ली है। उसमें 50 ml water आपने ऐड करके, पानी ऐड करके रख देना है। कोशिश करें पानी थोड़ा सा गर्म हो ताकि अच्छी तरह डिज़ोल्व हो जाए। इसको साइड पे रख देते हैं, तब तक हम इसकी क्रीम तैयार करते हैं। उसके लिए भी मैंने फिलाडेल्फिया लिया 180 ग्राम।
इसमें क्योंकि हम मिक्स फ्रूट pineapple भी ऐड करेंगे, इसलिए हाइट उसकी ज़्यादा हो जाएगी, मैंने कम ली है। 180 ग्राम फिलाडेल्फिया ले ली है। आप कोई भी चीज़ क्रीम इसमें यूज़ कर सकते हैं, लाजमी नहीं है कि फिलाडेल्फिया ही हो। मार्केट से कोई भी अच्छी आपको Cream cheese मिले उसको ले लें। 150 ml whip cream ली है, इसको आप विप कर लें मशीन के साथ। इसको ज़्यादा विप नहीं करना, नॉर्मल थोड़ा सॉफ्ट टाइप रखना है। ये देखें इस तरह। इसमें अभी आपने चीज़ जो रखी थी वो ऐड कर लेनी है। चीज़ को मैंने मशीन के साथ इसलिए किया, आप विस्क के साथ भी इन दोनों को कर सकते हैं, इसलिए किया है कि वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट क्रीम को उसमें डालेंगे तो वो चीज़ अच्छी तरह मिक्स नहीं होती। अच्छी तरह दोनों चीज़ों को मिक्स कर लें। ये Condense milk है, एक चम्मच डाल लें आप, दो डाल लें। Sugar होती है इसमें ज़्यादा, आप कम Sugar खाते हैं तो बेशक ना डालें, मसला नहीं है, ये ऑप्शनल ही है। आप Sugar भी डाल सकते हैं, आइसिंग Sugar, अगर Condense milk नहीं है तो। साथ ही आपने Gelatin डाल देनी है। बाकी वनीला या लेमन थोड़ा सा डालते हैं लोग, कुछ भी आप डाल सकते हैं, इशू नहीं है। इसलिए लेमन इसलिए नहीं डाला क्योंकि pineapple ऑलरेडी थोड़ा सा खट्टा होता है। Gelatin डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। अभी इसमें तकरीबन 100 ग्राम fruit cocktail है। मैं fruit cocktail डाल रहा हूँ, आप सिर्फ pineapple भी डाल सकते हैं। Pineapple को छोटा छोटा काट लें, जिस तरह ये कटिंग इसकी हुई हुई है, सेम इस तरह, और उसमें डाल के आप इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसको अभी आपने फ्रिज में से ये निकाल लेना है, ये ऑलरेडी जम गया है। इसको फ्रिज में रखने का भी यही था। ये देखें मैं इसमें ये डाल रहा हूँ तो वो इसके साथ ऐसे चिपक के इधर उधर नहीं होगा। अगर आपने फ्रिज में नहीं रखा, वो नहीं जमा, तो जब आप इसमें ये मिक्सचर डालेंगे तो वो हिल जाता है नीचे से। ये तैयार है। इसको फ्रिज में रखना है, तकरीबन दो से तीन घंटे तक रखना है। हम साथ ही अभी प्यूरीज इसकी बना लेते हैं। आप ये जो कैन में pineapple आता है उससे भी बना सकते हैं, मुझे वो नहीं मिला तो मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ। हंड्रेड ग्राम मैंने ये लिया है। छोटा छोटा आपने बिल्कुल काट लेना है इसको।
और पैन में डाल लें कुक करने के लिए। इसमें Sugar डाल लें फिफ्टी ग्राम, ज़्यादा डाल लें हंड्रेड ग्राम क्योंकि ये थोड़ा खट्टा होता है तो मैंने फिफ्टी ग्राम डाली है। एक चम्मच आपने कॉर्नफ्लोर लेना है, उसमें तकरीबन 50 एम एल या 100 एम एल पानी आपने डाल के इसको साइड पे रख देना है। अभी Sugar और pineapple जो है वो चूल्हे पे रख के उसको हल्की आंच पे कवर कर देना है। तो उसके अंदर क्योंकि अपना पानी होता है तो उस अपने पानी में ही वो कुक होता है। तकरीबन पाँच एक मिनट लगेंगे। ये देखें इसका अपना पानी निकल के उसी में ये कुक हो रहा है। अगर पा, ये पानी ज़्यादा ख़त्म नहीं करना, ये बिल्कुल अभी कुक हो चुका है, पानी को ख़त्म नहीं करना, तो वो जो कॉर्नफ्लोर और वाटर था वो हमने इसमें डाल दिया। बिल्कुल हल्की आंच पे इसको करेंगे तो ये जो मिल्क का कलर है इसका ख़ुद ब खुद गायब हो जाएगा और ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। आप इसमें पानी ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको puree थोड़ी सॉफ्ट चाहिए, लेकिन ये परफेक्ट है। केक के ऊपर लगाने के लिए इसको पानी डाल के इस pineapple में थोड़ा ज़्यादा कुक कर लें तो ये बिल्कुल मिक्स हो जाएगा। और इस तरह जिस तरह ये हमने कट किया बिल्कुल ऐसे नहीं, मैंने थोड़ा सा इसमें येलो कलर ऐड कर लिया, उससे ये है कि ज़रा लुक अच्छी आ जाती है केक के ऊपर। ये तैयार है। और ये केक को मैंने चिलर में रखा हुआ था, निकाल के उसके ऊपर थोड़ा puree इसको ठंडा कर लेना है, तीस एक मिनट, थर्टी मिनट इसको ठंडा करें और उसको केक के ऊपर डाल दें। वापस उसको फ्रिज में रख दें, तकरीबन दो एक घंटे रख दें। बेहतर तो यही होता है आप शाम को बना लें और सुबह तक इसको चिलर में रखा रहने दें, अगर नहीं तो इसको डीप फ्रीज़ कर दें दो घंटे के लिए। ये हो गया। इसको निकालने का तरीका यही है कि अगर आपके पास ये वाला पैन नहीं है तो कपड़ा गीला करके थोड़ा गर्म पानी में साइड पे लगाएं और नीचे लगाएं इसके, तो ये इजीली निकल जाता है। ये तैयार हो गया। ये जो puree हमने बनाई है इसमें जो शाइनिंग है ये इसी तरह इसमें रहेगी, चाहे ये दो दिन तक रखा रहे। आप इसी puree से पेन pineapple पाई भी बना सकते हैं। एक घंटा मैंने इसको डीप फ्रीज़र में रखा है, ये इस तरह है। कोशिश करें दो से तीन घंटे रखें अगर डीप फ्रीज़ कर रहे हैं।